patna ring road के बनने से राजधानी में आवागमन और सुलभ हो जाएगा। राजधानी वासी सहित पूरे राज्य भर को बन रहे इस रिंग रोड से काफी सहूलियत मिलने वाली है। चार से छह लेन वाला बन रहा ये रिंग रोड बिहटा में बन रहे नए अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट के पास शुरू होकर Kanohali से होते हुए पूरे पटना को कवर करेगा। और इसके साथ ही इस रिंग रोड के रूप में राजधानी पटना को एक और बाईपास का सौगात मिलने वाला है। नमस्कार, मैं हूं निधि और आप देखना शुरू कर चुके हैं Thefullvolume. पटना वासियों को जाम से निजात दिलाने के लिए सरकार हर मुमकिन कोशिश में लगी है। कभी अशोक राजपथ पर राजधानी पटना का पहला डबल डेकर रोड के निर्माण की योजना को लाकर, तो कभी बिजी रूट पर पैदल रोड पार करने वालों के लिए फुट ओवर ब्रिज का सौगात देकर सरकार प्रदेशवासियों के सहूलियत के लिए हर कोशिश में लगी हुई है। पटना के रिंग रोड के रूप में पटना वासियों को एक और बाईपास मिलेगा। पटना का ये महत्वाकांक्षी परियोजना साल 2025 तक पूरा हो जाएगा। शुरुआती दौर में रिंग रोड के दूसरे हिस्से का भूमि अधिग्रहण का काम चल रहा है, जो Kanohali के आगे का हिस्सा है, जिसके लिए भूमि अधिग्रहण का काम चल रहा है। संबंधित अधिकारियों का कहना है कि रिंग रोड के लिए चिन्हित भूमि को अधिग्रहित करने के लिए प्रक्रिया लगभग पूरी कर ली गई है। अब बस नोटिस जारी करना बाकी है और फिर रोड बनाने की प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। रिंग रोड का अलाइनमेंट पहले ही पास कर लिया गया है, जिसकी सरकार ने पहले ही मंजूरी दे रखी है। केंद्र और राज्य सरकार की ये साझा परियोजना है। पंद्रह हजार करोड़ की लागत से बनने वाली एक सौ सैंतालीस दशमलव पाँच किलोमीटर लंबी इस परियोजना में चार और छह लेन सड़क बनाई जाएगी। इसके साथ ही गंगा नदी पर दो नए पुल भी बनाए जाएंगे। रिंग रोड का एक हिस्सा बनकर तैयार हो चुका है, जिसे बिहटा सरमेरा फोर लेन कहा जाता है। Ring road Sherpur Kanohali, Naubatpur, Dumri, Bildarichak, Ramnagar, Kachchi Dargah, Bidupur, Bidupur Sarai, Naya Gaon, Dighwara होते हुए Sherpur Kanohali में समाप्त होगा। रिंग रोड के सर्वप्रथम दक्षिण भाग पर काम किया जा रहा है, जो 2025 तक पूर्ण होगा। Sherpur Dighwara पुल का निर्माण इसी साल तक पूरा होने की उम्मीद की जा रही है। patna ring road के बन जाने से पटना जिले के अलावा सारण, वैशाली, भोजपुर, अरवल, जहानाबाद, गया जिले की ओर जाने वाले वाहनों को अधिक लाभ होगा। रिंग रोड के द्वारा वाहन संबंधित सड़कों पर जा सकेंगे। इसकी कनेक्टिविटी कई सड़कों से होगी। patna ring road के लिए उनसठ स्थानों में भूमि अधिग्रहण का काम चल रहा है। वर्तमान समय में पांच स्थानों में अधिग्रहण की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। जिन स्थानों में भूमि अधिग्रहण का कार्य चल रहा है, उनमें शंकरपुर दियारा, बलुआ, खासपुर, Sherpur और रामपुर जंजीरा शामिल है। इन स्थानों में भूमि अधिग्रहण के लिए कार्रवाई तेज कर दी गई है, जिसके बाद किसानों को मुआवजा देने की प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी।
patna ring road Patna शहर और बिहटा के बीच से होकर गुजरेगी, इसीलिए दोनों तरफ से आने जाने में लोगों को काफ़ी सहूलियत होगी। इस रिंग रोड के बन जाने के बाद अब तक उपेक्षित पड़े शेखपुर Dighwara इलाके में तेजी से विकास होने लगेगा, जिसके बाद Rojgar के भंडार खुल जाएंगे। व्यावसायिक प्रतिष्ठानों के साथ साथ रिहायशी इलाके भी बढ़ेंगे। रिंग रोड हो जाने के कारण आसपास के इलाकों में आवासीय क्षेत्र भी तेजी से विकास होंगे। patna ring road बन जाने के बाद दानापुर, फुलवारी शरीफ, Naubatpur, मनेर, बिहटा, विक्रम, संपतचक प्रखंडों को विशेष तौर पर लाभ मिलेगा। इन प्रखंडों के इलाके रिंग रोड से जुड़े रहेंगे। रिंग रोड में गंडक नदी पर वर्तमान पुल के बगल में एक नया पुल बनेगा। डुमरी से सरमेरा के बीच सड़क बन जाने से भोजपुर, बक्सर, गया, औरंगाबाद, रोहतास, कैमूर और जमुई से आने जाने वाले लोगों को अब पटना के अंदर आकर घूम के जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब वे साइड से ही पटना के बाहर ही बाहर अपना आवागमन कर सकेंगे। इस वीडियो में यहीं तक। अन्य खबरों के लिए देखते रहें Thefullvolume. धन्यवाद।